मीडिया बंदू हों, जैसा कि ये विदित हैं कि भारत अर्थात इंडिया देश का चिर परिचित वे गरीमा में सविधानिक नाम हैं। तथा परम पुझे बावा साब डॉक्टर भीमराव अंबेडगर के इस पवित्र मानपतावादी वे जन कल्यानकारी सविधान से अपने देश के सभी जाती अवं धर्मों को मनने वाले लोगों का अपार प्रेम बेहद लगाव अवं सम्मान हैं। जिसे बदलके वे चिल्ड़ चाड़ादी करके इनकी भावना के साथ कोई भी खिलवार करना क्या ये उचीत वे नियाय संगत हैं। जबकि इस मामले में हमारी पार्टी का ये मानना है कि ये कतेई भी उचीत वे नियाय संगत रही हैं। अर्थात ये घोर अनुचित हैं। इतना ही नहीं। बलके इस बारे में सचाई तो ये हैं कि देश के नाम को लेकर अपने सविधान के साथ छेड़ चाड़ करने का मोगा। बीजेपी के एंडिये को या खुद विपक्ष ने एक सोची समझी रन्निति वे सडियंत्र के तहट अपने गटबंदन का नाम इंडिया रखकर इनको दिया है। या फिर ये कहा जाएं ये सब कुछ सत्तापक्ष वे विपक्ष की अंद्रोनी मिली भगत से हो रहा है। यदि ये सब कुछ हो रहा है तो इसकी जितनी भी निंदा की जाएं वे कम है। वैसे भी कांग्रेश वे बीजेपी द्वारा चुनाब पूर इनकी इस राजनिती को अर्थात भारत बनाव इंडिया बनाने के इनके इस घिनोने खेल को लोग अच्छी प्रकार से समझ रहे हैं। जिसकी वज़े से अब इनों ने यहां गरीबी, महगाई, बेरोजगारी वे विकास आदी के ये खास वे अत्यान जरूरी मुद्दे दरकिनार कर दिये हैं। इसलिए हमारी पार्टी का इन दोनों जातिवादी, संप्रदायक वे पुझीवादी गटवंदनों से दूरी बनाए रखना पोरे तोर से सही वज़न हितेशी भी है। इसके साथ ही यहां मैं ये भी कहना चाहूँगी कि विपक्षी गटवंदन के इंडिया नाम को लेकर बीजे पीवे इनके अंडिये को तथा इनकी केंदर की सरकार को जबकि चाहिए ये था तो जबकि इनको चाहिए ये था कि इनको लगे हाथे इसके विरुद्ध मान्य सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहिए था या फिर इस मामले में कानून बना कर संबंदित नाम रखे जाने पर प्रतिबंद लगा देना चाहिए था किन्तु ऐसा ना करके अब इसको लेकर जो संकीन राजनिती की जारी है ये ठीक नहीं है वजजन बिरुद्धी भी है इसलिए ऐसी स्तिती में हमारी पार्टी ये चाहेगी कि अब मानने सुप्रीम कोर्ट को खुद इसका संग्यान लेकर यहां ऐसे सबी संग्ठनों पार्टीों वेगट बंदनों आधी पर तुरंत रोक लगाना चाहिए जो विसेश कर अपने देश के नाम पर बने हैं वरना फिर अपने देश की गरीमा को भी काफी ठेस पहुंचेगी इतना ही नहीं बलकि विपक्ष वे अब सत्ता पक्ष दुआरा भी अपने देश के नाम पर की जा रही इस स्वार्थी वे संकिर राजनिती से हैं फिर अपने सविधान के साथ आई दिन छेड़ छाड़ कर अंत में मुझे पूरी उमीद है कि माने सुप्रीम कोट इसमामले का खुद संग्यान लेकर अपने सविधान के साथ किसी भी पार्टी वे फ्रंट आदी को छेड़ चाल करने का मोगा नहीं देंगे इस खास अपील के साथ ही अब मैं अपनी बात यहीं समात करती हूं धन्य लेखला बात